बॉलीवुड actress neelam kothari को भला कौन भुला सकता है। बेहद खूबसूरत और बबली अंदाज के लिए मशहूर Neelam Kothari एक ज़माने में अपनी लव लाइफ को लेकर काफ़ी चर्चा में रहती थी, जब उन्होंने तमाम अफवाहों को विराम लगाते हुए शादी का फैसला लिया था। लेकिन पहली शादी उनकी टिक नहीं सकी और उनका तलाक हो गया। आइए neelam kothari की शादीशुदा जिंदगी और पति और बच्चों के बारे में आपको बताते हैं। Neelam Kothari ने अपने करियर में गोविंदा से लेकर सलमान खान के साथ भी काम किया। एक जमाना था जब गोविंदा के साथ काम करते करते दोनों को इश्क हो गया। कहते हैं कि दोनों सीरियस रिलेशनशिप में भी थे। दोनों ने शादी का भी फैसला ले लिया था, लेकिन एक्टर की मां ने परमिशन नहीं दी और दोनों का साथ छूट गया। नीलम ने अपने करियर में ढेरों फिल्मों में काम किया, जैसे जवानी, फर्जी की जंग, ताकतवर, दो कैदी, हत्या, घर का चिराग, मिट्टी और सोना से लेकर खतरों के खिलाड़ी में। फिर साल 2001 तक आते आते उन्होंने ब्रेक लेना सही समझा। नीलम ने एक्टिंग से ब्रेक लेकर अपने खानदानी काम ज्वेलरी बिजनेस में अपना हाथ चमकाया। दरअसल हांगकांग में जन्मी Neelam Kothari के पिता गुजराती ज्वेलरी बिजनेसमैन ही थे। उन्होंने खुद एक्टिंग के साथ साथ ज्वेलरी डिजाइनिंग का कोर्स भी किया हुआ था। फिर एक्टिंग से ब्रेक लेने के बाद उन्होंने खुद का ज्वेलरी ब्रांड नीलम ज्वेलर्स शुरू किया। फिर साल 2020 में करण जौहर के कहने पर उन्होंने फैबुलस लाइफ्स ऑफ बॉलीवुड से कमबैक किया। एक लड़का एक लड़की, सिंदूर, जवानी, पाप की दुनिया, हत्या, इल्जाम, अग्निपथ और हम साथ साथ हैं जैसी कई फिल्मों में नजर आ चुकी एक्ट्रेस, जिन्होंने पर्दे पर 90 के दशक में एक से बढ़कर एक फिल्में दी, लेकिन करियर के पीक पर उन्होंने इंडस्ट्री को अलविदा कह दिया। अमिताभ बच्चन, गोविंदा, सलमान खान, आमिर खान और सनी देओल जैसे सुपरहिट एक्टर्स के साथ काम कर चुकी ये एक्ट्रेस हैं Neelam Kothari. 80 और 90 के दशक में एक के बाद एक कई फिल्में देने वाली इस हसीना ने अचानक ही इंडस्ट्री को अलविदा कह दिया। कहा जाता है कि फिल्मों के साथ-साथ काम करते करते अब गोविंदा के साथ इस एक्ट्रेस को प्यार हो गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गोविंदा नीलम से शादी करना चाहते थे। कहा जाता है कि नीलम के प्यार में गोविंदा ने एक बार सुनीता से अपनी सगाई तक तोड़ दी थी। हालांकि गोविंदा की मां चाहती थी कि वो डायरेक्टर आनंद सिंह की साली यानी सुनीता से शादी करे। गोविंदा कभी भी मां की बात नहीं टालते थे, इसलिए उन्होंने नीलम को छोड़कर सुनीता से शादी की। गोविंदा ने मां के कहने पर मार्च 1987 में सुनीता से शादी की। उन्होंने अपनी शादी की बात सभी से छुपा कर रखी, ऐसा इसलिए ताकि उनका करियर प्रभावित ना हो। गोविंदा की शादी की बात तब सामने आई जब बेटी टीना का जन्म हुआ। रिपोर्ट्स के मुताबिक गोविंदा ने 1990 में एक मैगजीन को दिए इंटरव्यू में कहा था कि अपनी शादी के बाद भी वो नीलम को भूले नहीं थे। उन्होंने नीलम के साथ कई फिल्में की। वो चाहते थे कि नीलम सिर्फ उनके साथ ही स्क्रीन शेयर करे।
उधर गोविंदा की शादी के काफी साल बाद नीलम ने एक बिजनेसमैन ऋषि सेठिया से शादी की, लेकिन जल्दी ही उनका तलाक हो गया। एक्ट्रेस ने साल 2011 में एक्टर Samir Soni से दूसरी शादी की। दोनों ने एक बेटी को गोद भी लिया हुआ है। नीलम ने 2001 में अपने एक्टिंग करियर को अलविदा कह दिया था, लेकिन 2020 में उन्होंने नेटफ्लिक्स की reality based series fabulous lives of Bollywood wife से वापसी की थी। समीर ने 24 जनवरी 2011 में बॉलीवुड एक्ट्रेस neelam kothari से शादी की थी। नीलम और समीर की पहली मुलाकात एक प्ले के दौरान एकता कपूर ने करवाई थी। नीलम और एकता अच्छे दोस्त थी, जिनकी पहली शादी टूट चुकी थी। प्ले खत्म होने के बाद नीलम ने समीर की तरफ देखा, लेकिन स्वभाव से शर्मीले समीर उन्हें बिना जवाब दिए चले गए। समीर ने एक झलक में ही नीलम को पसंद कर लिया था। एक साल बाद समीर ने दोबारा नीलम से तुषार कपूर की पार्टी में मिलने का मौका पाया। यहाँ समीर ने नीलम से महज 15 सेकंड बात की और कहा कि वो उन्हें कॉल करेंगे, लेकिन ना ही समीर के पास उनका नंबर था और ना ही हिम्मत। दोस्तों के लाख समझाने के बाद समीर ने नीलम से बात करने का फैसला किया और एक दोस्त से उनका नंबर लिया, लेकिन अफसोस कि नीलम ने उनका कॉल नहीं उठाया। समीर को लगा कि नीलम घमंडी है, हालांकि ऐसा नहीं था। समीर ने उन्हें मैसेज में कहा कि क्या आप दोबारा कॉल करने पर विश्वास नहीं रखती, जिसके बाद नीलम ने उन्हें कॉल किया और दोनों के बीच बातचीत का सिलसिला निकल पड़ा। एक दूसरे को जानने के बाद दोनों रिलेशनशिप में आ गए। शादी से पहले दोनों ने 10 बार एक दूसरे से ब्रेकअप किया, लेकिन हर बार दोनों समझदारी से एक दूसरे को माफ कर गलत फहमियों को दूर कर लेते थे। दोनों आज एक खुशहाल जिंदगी जी रहे हैं। neelam kothari ने साल 2000 में यूके के कारोबारी के बेटे ऋषि सेठिया से शादी की थी। दोनों की शादी में अनबन होने के चलते दोनों ने तलाक ले लिया। फिर साल 2011 में neelam kothari ने मशहूर एक्टर Samir Soni के साथ शादी का फैसला लिया। दोनों कुछ समय के लिए रिलेशनशिप में भी रहे थे। कपल ने एक बेटी को गोद भी लिया जिसका नाम अहाना है। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.